दोस्तों, Reliance Jio ने रिसेंटली Outbound Sales Manager की पोजीशन निकाली है और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा क्या जॉब रोल है ये, क्या Eligibility Criteria होता है, कौन सी लोकेशन के लिए है ये जॉब, कितनी सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हो आप, और मैं आपको Interview Questions भी बताऊंगा जो आपको पूछे जा सकते हैं आपके इंटरव्यू में। दोस्तों, मैं हूं ईशान शर्मा और अगर आपको किसी भी जॉब इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है तो आप Able Jobs app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो, Reliance Jio जो प्लेटफॉर्म है वो high speed 4G internet connection provide कराता है थ्रू their SIM cards. तो इन्होंने रिसेंटली Jio Fiber एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसमें ये बेसिकली फाइबर जो होता है थ्रू ईथरनेट ये हाई इंटरनेट प्रोवाइड करेंगे घर के लिए, वाईफाई के लिए। तो इसके अंदर ये बहुत ही हाई स्पीड इंटरनेट रहता है, 1 गीगाबिट पर सेकेंड का इंटरनेट स्पीड्स होती हैं इसकी, और इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया है और आप इसी प्रोडक्ट के अंडर काम कर रहे होंगे, इसी डिपार्टमेंट के अंदर काम कर रहे होंगे as an outbound sales executive. तो चलिए अब देखते हैं कि इसके अंदर आप एग्जैक्टली क्या काम कर रहे होंगे, आपका क्या जॉब रोल होगा। तो दोस्तों, आपका job role as an outbound sales executive ये होगा कि आप जो भी क्लाइंट्स हैं जिन्होंने free trial लिया है Jio Fiber का, उनको आप कॉल करेंगे और उनको कन्विंस करेंगे कि वो अपना जो free trial का प्लान है उसको अपग्रेड करके जो पेड सब्सक्रिप्शन वाला प्लान है वो परचेज कर लें। इसमें आप जो नए कस्टमर्स हैं उनको भी आप कॉल कर रहे होंगे, उनकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी क्वेरीज हैं, जो भी डाउट्स हैं उनको रिजॉल्व कर रहे होंगे, और ये आपका जॉब रोल होगा। ऑल्सो आप जो भी एग्जिस्टिंग Jio कस्टमर्स हैं उनको आप अपसेल कर रहे होंगे कि वो दूसरी सर्विसेज जो हैं Jio की वो भी खरीद लें। ये जो जॉब लोकेशन है ये पैन India है, तो it doesn't matter आप कहाँ रह रहे हो, आप इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब देखते हैं Eligibility Criteria क्या चाहिए रहेगा इस जॉब रोल के लिए। तो इसमें आपको 10+2 मतलब जो ट्वेल्थ क्लास है उसमें आप पास आउट होने चाहिए, या फिर आपने ग्रेजुएशन करी होनी चाहिए किसी भी नॉन टेक स्पेशलाइजेशन से। तो अगर आपने किसी भी नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आपने स्पेशलाइजेशन से ग्रेजुएशन करी है तो आप इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए आपको 6 टू 12 मंथ्स का वर्क एक्सपीरियंस ज़रूरी होगा। 6 से 12 महीने आपको काम करा हुआ होना चाहिए आपने पहले इस जॉब रोल पे अप्लाई करने के लिए। इसमें आपको कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही अच्छी होनी चाहिए क्योंकि आप वही काम कर रहे होंगे, लोगों को कॉल कर रहे होंगे, लोगों को कन्विंस कर रहे होंगे, तो ये स्किल बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। और आपको जो लोकल लैंग्वेजेस हैं, जैसे कि अगर आप Kolkata में हो तो आपको बंगाली अच्छे से आना चाहिए, अगर आप Bangalore में हो तो आपको कन्नड़ा अच्छे से आना चाहिए। तो जो लोकल रीजनल लैंग्वेजेस हैं आपको ये अच्छे से बोलनी आनी चाहिए और आपको इसमें प्रोफिशिएंसी होना चाहिए। अब देखते हैं कि सैलरी कितनी एक्सपेक्ट कर सकते हो आप। तो as an outbound sales executive at Reliance Jio आपकी सैलरी 2.5 लाख पर एनम से 3 लाख पर एनम वेरी कर सकती है। अब दोस्तों देखते हैं कौन से Interview Questions आपसे पूछ सकते हैं। तो ये बेसिकली एक सिंगल इंटरव्यू राउंड होगा आपके जॉब इंटरव्यू के लिए और इसमें आपसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं 3 पार्ट्स में। नंबर 1 क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि आपका कम्युनिकेशन स्किल्स टेस्ट करने के लिए, और ये हो सकते हैं कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ, आप किस चीज़ों के लिए पैशनेट हो, आप क्या काम करते हो, आपको क्या काम करना अच्छा लगता है, आपकी हॉबीज़ क्या हैं। इस तरह कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिससे वो टेस्ट करते हैं कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, आप लोगों से बात अच्छे से कर सकते हो कि नहीं कर सकते।
इसके बाद आपसे पूछ सकते हैं Reliance Jio वाले क्वेश्चंस। तो इसमें वो पूछेंगे कि Reliance Jio में आप काम क्यों करना चाहते हो, Reliance Jio के बारे में आप क्या जानते हो एज अ कंपनी। और फिर आपसे पूछ सकते हैं वो सेल्स वाले क्वेश्चन। तो सेल्स के अंडर पूछ सकते हैं कि आपको सेल्स में काम क्यों करना है, आपका पास्ट एक्सपीरियंस क्या है, आप कौन सी कंपनी में काम करते थे। फिर आपसे वो पूछ सकते हैं कि आप मेरे को एक पेन सेल करके बताओ। तो ये जो कुछ सेल्स वाले क्वेश्चंस हैं वो आपसे वो पूछ सकते हैं। तो ये कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस थे जो आपसे पूछ सकते हैं, तो इसके लिए आपको प्रिपेयर्ड रहना होगा। अब देखते हैं कि आप इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो इस जॉब रोल के लिए अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली गूगल डॉट कॉम पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है outbound sales executive Reliance Jio jobs. ये सिंपली आप सर्च कर लीजिए और उसके बाद आपको वो रीडायरेक्ट कर देगा गूगल Jobs के प्लेटफॉर्म पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो Jobs हैं ये कौन सी कौन सी लोकेशन में है और आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हो। देखिए, आप देख सकते हैं कि ये जॉब Mumbai के लिए है, फिर अहमदाबाद के लिए है, उसके बाद इंदौर मध्य प्रदेश के लिए है, फिर Bangalore के लिए जॉब है, उज्जैन के लिए जॉब है, Delhi के लिए है जॉब, लखनऊ। तो आपको जो भी लोकेशन में है आप, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो, नीचे नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हो, देहरादून, कानपुर, पुणे। तो पैन India ये जॉब रोल्स अवेलेबल हैं किसी भी लोकेशन में, तो आप अपनी लोकेशन सेलेक्ट करके इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं Delhi वाली जॉब लोकेशन के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ अप्लाई ऑन टाइम्स जॉब। उसके बाद जो एक्चुअल प्लेटफॉर्म है टाइम्स जॉब उस पर मेरे को वो रिडायरेक्ट कर देगा और यहाँ पे मैं अप्लाई पे क्लिक कर सकता हूँ। यहाँ पे जब मैं क्लिक करूँगा अप्लाई में तो मेरे को अपना रेज्यूमे अपलोड करना होगा, लॉगिन करना होगा और इस तरह से मैं इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि ये जो जॉब रोल्स हैं ये लेजिट नहीं है, ये सच नहीं है और ये किसी कंसल्टेंसी सर्विस ने अपलोड करे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये डायरेक्ट कंपनीज जो है, Reliance Jio जो कंपनी है उसने ये Jobs लिस्ट करे हैं। तो आप बिल्कुल चिंता मत करिए, ये कम्प्लीटली रियल Jobs हैं और आप इनके लिए अप्लाई डेफिनेटली कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इस जॉब इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है outbound sales executive at Reliance Jio, तो इसके लिए आप able jobs app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस ऐप को डाउनलोड करके जो भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताया कि how do you sell me a pen, tell me about yourself, ये वाले जो क्वेश्चंस हैं जो बहुत ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, इनको आप प्रिपेयर कर सकते हो और इनको कैसे आंसर करना है ये आप अच्छे से समझ सकते हो। तो ये ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। So thank you so much for watching. अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप डेफिनेटली कमेंट्स में लिखिएगा एंड uh, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उनको आंसर करूँ। Thank you so much and I will see you in the next video.